नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप पच्चीस प्रमुख खबर जानते हैं।
शहीद डिप्टी कमांडेंट को सीएम हेमंत ने दी श्रद्धांजलि। झारखंड के लातेहार जिला में पुलिस नक्सली मुठभेड़ में शहीद झारखंड जगुआर के डिप्टी कमांडेंट राजेश कुमार को सीएम हेमंत सोरेन ने श्रद्धांजलि दी। रांची के सुकुरहुटू स्थित झारखंड जगुआर हेडक्वार्टर पहुंचकर सीएम श्री सोरेन ने शहीद डिप्टी कमांडेंट को श्रद्धांजलि दी। इसके बाद डिप्टी कमांडेंट का पार्थिव शरीर बिहार के मुंगेर के लिए रवाना हो गया, जहां उनका अंतिम संस्कार होगा। बता दें, शहीद डिप्टी कमांडेंट को श्रद्धांजलि देने के बाद सीएम श्री सोरेन ने ईश्वर से शहीद के आत्मा को शांति प्रदान कर परिजनों को इस दुख की घड़ी को सहन करने की शक्ति देने की कामना की। साथ ही शहीद डिप्टी कमांडेंट राजेश कुमार की पत्नी एवं पुत्र सहित अन्य स्वजनों से मुलाकात की तथा उन्हें सांत्वना दी। झारखंड में बुधवार को चक्रवाती तूफान गुलाब का असर दिखा। बता दें, कई इलाकों में मध्य तो कई जगह भारी बारिश हुई, इससे जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया। वहीं गुरुवार को भी राज्य के कई इलाकों में भारी बारिश के आसार हैं। इसको लेकर मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया है। बता दें, बंगाल से सटे जिलों में भारी बारिश की संभावना है, तेज हवाएं भी चलेंगी। मौसम पूर्वानुमान के अनुसार रांची, बोकारो, गुमला, हजारीबाग और रामगढ़ में भी भारी बारिश की उम्मीद जताई गई है। झारखंड में बच्चों को मिड डे मील में मिलेगा पोषण युक्त चावल। झारखंड के सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले कक्षा एक से आठ के बच्चों को मिड डे मील में अब पोषण युक्त चावल मिलेगा। केंद्र ने मिड डे मील योजना के तहत बच्चों को दोपहर के भोजन में फोर्टिफाइड चावल देने के निर्देश दिए हैं। बता दें, स्कूल के बंद रहने या स्कूल खुलने पर भोजन नहीं मिलने पर फोर्टिफाइड चावल बच्चों को सूखा राशन के रूप में भी दिया जाएगा। केंद्र शिक्षा मंत्रालय के संयुक्त सचिव आर सी मीना ने राज्य के स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव को पत्र लिखकर केंद्र के मिड डे मील में फोर्टिफाइड चावल देने के इस निर्णय की जानकारी देते हुए इसे लागू करने के लिए कहा है। लातेहार के जगड़ा पहाड़ से चौबीस घंटे बाद उतरा नक्सली का शव। लातेहार जिले के जगड़ा पहाड़ में मंगलवार को हुई पुलिस नक्सली मुठभेड़ में जे जे एम पी के एक नक्सली के ढेर होने के बाद पुलिस ने चौबीस घंटे बाद उसके शव को नीचे उतारा। इस दौरान एस पी अंजनी अंजनी समेत अन्य पुलिस अधिकारी अहले सुबह से ही अपराह्न चार बजे तक पहाड़ पर मुस्तैद दिखे। बता दें, मुठभेड़ के बाद नक्सली संगठन जे जे एम पी के अन्य उग्रवादी जंगल का लाभ लेकर पहाड़ के उस पार लोहरदगा सीमा में प्रवेश कर गए थे। पुलिस बुधवार देर शाम तक सर्च ऑपरेशन चलाती रही।
राज्यपाल बोले, विकल्प के रूप में सामने आया ऑनलाइन शिक्षा। झारखंड के हजारीबाग पहुंचे राज्यपाल रमेश बैस ने कहा कि जब से झारखंड आया हूं मैंने विकास की यहां असीम संभावनाएं देखी है। मैं जहां भी रहा हूं स्वास्थ्य और शिक्षा के लिए कार्य किया हूं। अगर दोनों क्षेत्रों में विकास कार्य हो तो प्रदेश का विकास नहीं रोका जा सकता। बता दें, झारखंड के विश्वविद्यालय में शिक्षकों की कमी का पता चला है। अगर शिक्षक नहीं मिले तो शिक्षा में गुणवत्तापूर्ण सुधार कैसे होगा? इसके लिए शिक्षकों की कमी को दूर करने का प्रयास किया जा रहा है। उक्त बातें झारखंड के राज्यपाल सह कुलाधिपति रमेश बैस ने बुधवार को बतौर मुख्य अतिथि विनोबा भावे यूनिवर्सिटी परिसर में आयोजित उद्घाटन समारोह में कही। स्वास्थ्य सुविधाओं में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले राज्य के सड़सठ अस्पतालों को मिलेगा कायाकल्प अवार्ड। साफ सफाई तथा स्वास्थ्य सुविधाओं में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले राज्य के सड़सठ अस्पतालों एवं स्वास्थ्य केंद्रों को कायाकल्प अवार्ड मिलेगा। यह अवार्ड वर्ष दो हज़ार उन्नीस बीस तथा वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस के लिए प्रदान किया जाएगा। बता दें, राज्य के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता गुरुवार को नामकुम स्थित I P H सभागार में आयोजित कार्यक्रम में संबंधित सिविल सर्जनों तथा प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारियों को यह अवार्ड प्रदान करेंगे। बता दें कि केंद्र सरकार द्वारा प्रत्येक वर्ष कायाकल्प अवार्ड विभिन्न श्रेणियों में अस्पतालों एवं स्वास्थ्य केंद्रों को दिया जाता है। आज सेवानिवृत्त हो जाएंगे झारखंड के D G M B Rao. Jharkhand के प्रभारी डी जी पी रहे और वर्तमान में अग्निशमन तथा गृह रक्षा वाहिनी के डी जी एम बी Rao गुरुवार को सेवानिवृत्त हो जाएंगे। उनकी विदाई पर जैप वन परिसर में गुरुवार को समारोह का आयोजन किया गया है। बता दें, झारखंड कैडर के उन्नीस सौ सतासी बैच के I P S अधिकारी एम बी Rao की गिनती तेज तरार अधिकारियों में की जाती है। वे पूर्व में दो बार रांची के S S P, S P Gumla, S P Hazaribagh भी रह चुके हैं। रांची शहर के अड़सठ शौचालयों में नगर निगम लगाएगा क्यू आर कोड। रांची नगर निगम ने शहर के सुलभ शौचालयों और सार्वजनिक टॉयलेट को साफ सुथरा रखने के लिए नई पहल की है। इसके तहत नगर निगम ने शहर के अड़सठ सुलभ व पब्लिक टॉयलेट में क्यू आर कोड लगाएगा। बता दें, इस क्यू आर कोड को स्कैन कर लोग इस्तेमाल के बाद वहां की साफ सफाई को लेकर फीडबैक दे सकेंगे। इसके बाद फीडबैक में शिकायत मिलने के बाद जिम्मेदारों पर कार्रवाई की जाएगी। फीडबैक में टॉयलेट इस्तेमाल के दौरान कितना साफ था, पानी की व्यवस्था थी या नहीं, हाथ धोने के लिए साबुन था या नहीं, ये जानकारी देनी है। पूजा पंडालों में तैनात रहेंगे पुलिसकर्मी। दुर्गा पूजा को लेकर बुधवार को शांति समिति की बैठक हुई। थाना प्रभारी अरविंद कुमार की अध्यक्षता में हुई बैठक में कोरोना गाइडलाइन का पालन करते हुए त्यौहार मनाने की अपील की गई। बैठक में पूजा पंडालों में पुलिस की तैनाती और साफ सफाई की मांग की गई, जिस पर थानेदारों ने आश्वासन दिया है कि वे मांगों पर कार्रवाई करेंगे।
झारखंड में छह नए केस मिले हैं, जो रांची से दो, पूर्वी सिंहभूम से दो, बोकारो से एक, गिरिडीह से एक मिले हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या अठहत्तर है। भारत में तेईस हज़ार एक सौ सैंतीस नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या दो लाख उनहत्तर हज़ार सात सौ चौहत्तर है। मुख्यमंत्री सत्रह विभागों से जुड़ी केंद्र और राज्य सरकार की साठ योजनाओं की समीक्षा करेंगे। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन गुरुवार को पूरे दिन सत्रह विभागों से जुड़ी केंद्र और राज्य सरकार की करीब साठ योजनाओं की समीक्षा करेंगे। इस दौरान राज्य के सभी आयुक्त, उपायुक्त, सभी पुलिस उप महानिरीक्षक, वरीय पुलिस अधीक्षक और पुलिस अधीक्षकों को समीक्षा में मौजूद रहने का पत्र मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग की प्रधान सचिव वंदना दादेल ने जारी किया है। किसानों को बताए गए ई नाम पोर्टल से उपज बेचने के फायदे। रांची बाजार समिति कार्यालय में बुधवार को किसान उत्पादक समूह एवं किसानों के लिए एक दिवसीय प्रशिक्षण कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस दौरान किसानों को राष्ट्रीय कृषि बाजार ई नाम के बारे में विस्तृत जानकारी दी गई। पवन सचिव अभिषेक आनंद ने बताया किसानों को बताया कि मौजूदा समय में वे अपने उत्पादित कृषि उपज को ई नाम पोर्टल के जरिए बेचकर अधिक फायदा कमा सकते हैं। लॉकडाउन में झारखंड के कपड़ा उद्योग में काम करने वाली नब्बे प्रतिशत महिलाएं बेरोजगार। कोरोना व लॉकडाउन के कारण कपड़ा उद्योग में काम करने वाली नब्बे प्रतिशत महिलाएं या तो बुरी तरह प्रभावित हुई है या फिर वे बेरोजगार हो गई है। बता दें, सामाजिक सुरक्षा उपयोग की कमी, जागरूकता, डॉक्यूमेंटेशन की जटिल प्रक्रिया, मजदूरी नहीं मिलना व परिधान उद्योगों द्वारा श्रमिकों की बुनियादी उपेक्षा ने महिला प्रवासी श्रमिकों के लिए मुश्किल पैदा की है। श्रम विभाग की पहल पर चेंज अलायंस, फिया, C S C D, B H R और यू एन डी पी संस्था ने झारखंड, बिहार व यू पी की उन महिलाओं पर सर्वे किया है जो दूसरे राज्यों में जाकर परिधान क्षेत्र में काम करती है। गुमला में बनेगा हाई लेवल पुल। झारखंड के गुमला जिला अंतर्गत बिशुनपुर प्रखंड के बानालाता से लेकर जमटी गांव तक पक्की सड़क का निर्माण होगा। साथ ही बानालाता व जमटी गांव के बीच स्थित घाघरा कोयल नदी में हाई लेवल पुल का निर्माण होगा। सड़क और पुल का टेंडर हो गया है। बता दें, सोलह करोड़ रुपए की लागत से सड़क व पुल का निर्माण होगा। पथ निर्माण विभाग गुमला द्वारा काम कराया जाएगा। इस संबंध में पथ निर्माण विभाग गुमला के एग्जीक्यूटिव इंजीनियर रामेश्वर साव ने कहा कि सड़क व पुल का टेंडर हो गया है। ठेकेदार को एक सप्ताह के अंदर काम शुरू करने का आदेश दिया गया है।
झारखंड आंदोलनकारी चिन्हितीकरण आयोग के अध्यक्ष भुवनेश्वर व नरसिंह बने। झारखंड आंदोलनकारियों को चिन्हित करने के लिए गठित झारखंड आंदोलनकारी चिन्हितीकरण आयोग में दो सदस्यों का मनोनयन किया गया है, जिसमें नरसिंह मुर्मू एवं भुवनेश्वर महतो शामिल हैं। बता दें, नरसिंह मुर्मू झामुमो देवघर जिला अध्यक्ष है, जबकि भुवनेश्वर महतो झारखंड आंदोलनकारी रहे हैं। श्री महतो पश्चिमी सिंहभूम जिला अंतर्गत चक्रधरपुर के रहने वाले हैं। दोनों सदस्यों के मनोनयन को लेकर गृह, कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग ने सूचना जारी कर दी है। छोटी बीमारियों में भी जिला अस्पताल रिम्स रेफर करता है तो होगी सख्त कार्रवाई, मंत्री। विश्व हृदय दिवस पर बुधवार को रिम्स में जागरूकता कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इसमें हृदय को स्वस्थ रखने को लेकर कई महत्वपूर्ण जानकारी दी गई। मौके पर स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा कि हृदयघात से सर्वाधिक लोगों की मौत सही समय में इलाज नहीं कराने से होती है। उन्होंने सभी सिविल सर्जनों को चेतावनी देते हुए कहा कि प्रखंड स्तर या जिला स्तर पर भी आने वाले रोगियों के समुचित इलाज की व्यवस्था करें, ऐसे मरीजों को सीधे रिम्स रेफर न करें। उन्होंने कहा कि छोटी छोटी बीमारियों को लेकर आने वाले मरीजों को भी अगर रिम्स रेफर किया जाता है और यह बात उनके संज्ञान में आती है तो ऐसे डॉक्टर व अधिकारियों पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। लाइट हाउस प्रोजेक्ट से देश में बदलेगी भवन बनाने की तकनीक। रांची में तैयार हो रहे लाइट हाउस प्रोजेक्ट की सफलता से पूरे देश में भवन बनाने की तकनीक बदलेगी और नए आयाम खुलेंगे। मंगलवार को आवास पर संवाद कार्यक्रम में प्रधानमंत्री आवास योजना को लेकर वक्ताओं ने अपने विचार रखे। इस दौरान नगर विकास निदेशालय की निदेशक विजय जाधव ने कहा कि प्रधानमंत्री आवास योजना के माध्यम से न केवल लोगों को आवास दिया जा रहा है, बल्कि सरकार की विभिन्न योजनाओं का लाभ देकर गरीब और वंचित परिवारों को सशक्त बनाने का भी प्रयास किया जा रहा है। फूड टेस्टिंग लैब में लगाई गई दस करोड़ की मशीन। तीज त्यौहार का मौसम शुरू होते ही अधिक मुनाफे की लालच में खाद्य पदार्थों में मिलावट करने वालों का खेल भी शुरू हो जाता है। बता दें, मिठाई, दूध, घी, तेल, जूस, आइसक्रीम, चाय, मसाले आदि में मिलावट होती है। इसे लेकर राज्य सरकार इन पर पूरी तरह से शिकंजा नहीं कस पा रही है। झारखंड में विगत जनवरी माह से मिलावटी खाद्य पदार्थों की जांच ही नहीं हो रही है, क्योंकि राज्य खाद्य प्रयोगशाला की मान्यता समाप्त हो गई है। जे एस एस सी परीक्षा की नई नियमावली में हिंदी को हटाने के खिलाफ जनहित याचिका दाखिल। जे एस एस सी यानी झारखंड कर्मचारी चयन आयोग परीक्षा की नई नियमावली में हिंदी भाषा को हटाने के खिलाफ झारखंड हाईकोर्ट में जनहित याचिका दाखिल की गई है। एकता विकास मंच की ओर से अधिवक्ता रितु कुमार ने हाई कोर्ट में याचिका दाखिल की है। रितु कुमार ने बताया कि याचिका में हिंदी सहित अन्य भाषाओं को भाषा के पेपर से हटाना सही नहीं है। हिंदी या अंग्रेजी माध्यम से ही राज्य के स्कूलों में शिक्षा दी जाती है। ऐसे में इनको हटाकर स्थानीय भाषा को जोड़ना उचित नहीं है। जिनकी स्कूलों में पढ़ाई भी नहीं की जाती है, उनकी ओर से अदालत से उक्त शर्त को निरस्त करने की मांग की गई है।
एच ई सी में आज से स्मार्टफोन ले जाने पर रोक। एच ई सी के कर्मचारी गुरुवार से प्लांटों के अंदर स्मार्टफोन नहीं ले जा सकेंगे। बता दें, प्रबंधन ने सुरक्षा कारणों से स्मार्टफोन ले जाने पर रोक लगा दी है। इस संबंध में आदेश भी जारी कर दिया गया है। कर्मचारियों को दूसरे मोबाइल ले जाने की अनुमति दी गई है। प्रबंधन के अनुसार एच ई सी प्लांटों में सामरिक क्षेत्र के और अन्य महत्वपूर्ण उपकरणों का निर्माण किया जाता है। हाल के दिनों में इन निर्माणाधीन उपकरणों की तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल की गई। गोड्डा से रांची के लिए नई इंटरसिटी। बुधवार का दिन गोड्डा के लिए ऐतिहासिक रहा। बता दें, गोड्डा सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे ने गोड्डा से रांची तक जाने वाली सीधी ट्रेन का विधिवत उद्घाटन कर नई ट्रेन सेवा की शुरुआत किया। डॉक्टर दुबे रेलवे स्टेशन पर बने मंच से हरी झंडी दिखाकर ट्रेन को रवाना किया। वहीं स्थानीय विधायक अमित मंडल व मालदा डिवीजन के डी आर एम यतीन्द्र कुमार अतिथि के तौर पर हरी झंडी दिखाकर इस ट्रेन को रवाना किया। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से पूर्व रेलवे के जी एम अरुण अरोड़ा ने भी हरी झंडी दिखाई, जबकि रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव इस कार्यक्रम में शामिल नहीं हो। घूस लेते खूंटी के तपकारा थाना प्रभारी गिरफ्तार। खूंटी जिला के तपकारा थाना प्रभारी विक्की ठाकुर को भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो की टीम ने बुधवार को बिचौलिए के माध्यम से दस हजार रुपये रिश्वत लेते पकड़ा। मौके पर मौजूद तपकारा के एक युवक पंकज चौधरी को भी ए सी बी की टीम पकड़कर अपने साथ ले गई। जानकारी के अनुसार तपकारा थाना क्षेत्र के रोन्हे गांव के कुलदीप गुड़िया ने इस संबंध में ए सी बी में मामला दर्ज कराया था। आरोप है कि थाना प्रभारी विक्की ठाकुर कुलदीप गुड़िया व उनकी मां से पी डी एस दुकान से अवैध राशन लेने तथा पी एल एफ आई संगठन के साथ साठगांठ के संबंध में शिकायत आवेदन पर कांड दर्ज नहीं करने के एवज में दस हजार रुपये की मांग कर रहे थे। धन्यवाद।